हेलो दोस्तों, Finideas में आपका स्वागत है। आज हम समझेंगे Nifty Financial Service Index FinNifty के बारे में। क्या है FinNifty? सो FinNifty इंडिया के फाइनेंशियल मार्केट को रिप्रेजेंट करने वाला एक नया इंडेक्स है, जिसमें लगभग 20 स्टॉक्स को मिला करके इस इंडेक्स को बनाया गया है और वो 20 स्टॉक्स होंगे बैंकिंग स्टॉक्स, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से related stocks, housing finance companies, insurance companies और अदर फाइनेंशियल कंपनीज। यदि वेटेज को समझा जाए तो फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन, जो मैकेनिज्म हम Nifty50 में यूज करते हैं वही मैकेनिज्म इस इंडेक्स में भी यूज होगा। बस डिफरेंस केवल इतना है कि यहाँ पर सिंगल स्टॉक की मैक्सिमम वेटेज की कैप रखी हुई है और वो है 33%। इसका मतलब कोई भी सिंगल स्टॉक 33% से ज़्यादा वेटेज इंडेक्स में नहीं पा सकेगा और तीन स्टॉक्स को जोड़ करके 62% से ज़्यादा का वेटेज नहीं हो पाएगा। और ये वेटेज हर छः महीने में 31 जनवरी और 31 जुलाई को वापस रीबैलेंस हो जाएंगे। करंट इंडेक्स के मैकेनिज्म को देखा जाए तो ये 20 स्टॉक्स और इस वेटेज के साथ में अभी हमारे पास अवेलेबल है। यदि कोरिलेशन चेक किया जाए BankNifty, निफ्टी और FinNifty का, तो पता चलता है कि BankNifty और FinNifty में 5 स्टॉक्स कॉमन है और लगभग 63% वेटेज FinNifty का और 87% वेटेज BankNifty का कॉमन है। निफ्टी में और FinNifty में लगभग 10 स्टॉक्स कॉमन है और लगभग 93% वेटेज FinNifty का और 38% वेटेज निफ्टी का भी कॉमन है। और यदि कोरिलेशन चेक किया जाए तो 5 साल का कोरिलेशन लगभग 95%, 90% 4 साल का, 3 साल का लगभग 88 से 87%, 2 साल 90% और 1 साल का अराउंड 99% वेटेज BankNifty के साथ कॉमन है, अराउंड 88% का वेटेज कोरिलेशन निफ्टी के साथ कॉमन है। यदि FinNifty, निफ्टी और BankNifty के पूरे मैकेनिज्म को समझें तो FinNifty में 20 स्टॉक्स को जोड़ करके इंडेक्स बनाया गया है, Nifty50 में 50 स्टॉक्स होते हैं और BankNifty में 12। स्टॉक को जो कैपिंग किया जाता है वो केवल FinNifty और BankNifty में होता है, निफ्टी में कोई भी तरीके की कैपिंग नहीं रखी गई है। और स्टैंडर्ड डेविएशन जो हमें बताए कि कौन सा इंडेक्स कितना ज़्यादा वॉलेटाइल होगा, तो हमें पता चलता है सबसे कम वॉलेटिलिटी Nifty50 में रहनी चाहिए, उससे ज़्यादा वॉलेटाइल FinNifty होना चाहिए और उससे ज़्यादा वॉलेटाइल BankNifty होना चाहिए।
अभी करंट कॉन्ट्रैक्ट स्पेसिफिकेशन में सबसे मज़ेदार पॉइंट ये है कि सात हफ्तों के वीकली ऑप्शंस भी मिलेंगे और हमें वीकली फ्यूचर्स भी मिलेंगे। तो इसका मीनिंग ये हुआ कि अब हम वीकली फ्यूचर्स के अंदर में भी काम कर सकेंगे और एक्सपायरी जैसे बाकी एक्सपायरी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं उसी तरह से हर थर्सडे की एक्सपायरी रहेगी। इसका सिंबल FinNifty के नाम से आएगा। ऑप्शंस और फ्यूचर्स दोनों अवेलेबल होंगे। पाँच पैसे का टिक साइज होगा, लगभग चालीस शेयर का लॉट साइज होगा और हमारे पास शुरुआत में 61 स्ट्राइक्स, 30 स्ट्राइक्स नीचे की, एक एट द मनी और 30 स्ट्राइक्स ऊपर की मिलेगी हमें ट्रेड करने के लिए सौ सौ इंटरवल पे। सारे ऑप्शंस यूरोपियन होंगे, इसलिए वो सभी कैश सेटल्ड होंगे। और यदि कॉस्ट को देखा जाए तो अगले छः महीने के लिए एक्सचेंज ने एक्सचेंज फ़ी माफ़ की है, जिसके कारण यदि हम फ्यूचर्स में ट्रेड करें तो एक राउंड ट्रिप ट्रेड करने का FinNifty में कॉस्ट लगभग दो रुपया पचहत्तर पैसा आएगा। और वही ऑप्शंस में यदि हम ट्रेड करें और माने कि सौ रुपये का प्रीमियम चल रहा है तो राउंड ट्रिप लगभग हमें केवल पाँच पैसे की आएगी। सो ये थी पूरी इंफॉर्मेशन अबाउट FinNifty, एक नया इंडेक्स जो फाइनेंशियल मार्केट को रिप्रेजेंट करने वाला है। हो सकता है हमारे लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी खड़ी करे। So again we are from Finideas, investment के आइडियाज़ मतलब फिन आइडियाज़, और जल्दी ही मिलते हैं कुछ नए ऐसे ही कंटेंट्स के साथ। Thank you.